हेलो फ्रेंड्स, एक बार स्वागत है आप सभी को हमारे इस नए वीडियो में। पिछले वीडियो में हमने दोस्तों number system का पार्ट वन आपके सामने डिस्कस किया था और उसी के साथ आज यहाँ पर हम पार्ट टू डिस्कस करने वाले हैं। पहले हमने पहले वीडियो में क्वेश्चन नंबर ग्यारह तक हमने आप यहाँ पर डिस्कस किया था और आज हमारा जो क्वेश्चन नंबर बारह से आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं और यहाँ पर हम फिर आज आठ दस क्वेश्चन देखेंगे जिस प्रकार के आरआरबी एनटीपीसी या ग्रुप डी में पूछे जा सकते हैं। और यहाँ पर लेखपाल की देखें तो लेखपाल के भी यहाँ पर दोस्तों वैकेंसी का यानी कि फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो उसके लिए भी आज से ये क्लास मतलब कि उसके लिए भी जो सिलेबस है उसके तहत भी यहाँ पर आपको क्वेश्चंस कराए जाएंगे। तो यहाँ पर बारह नंबर हमारा क्वेश्चन देखिए क्या बोला जा रहा है कि यदि एक संख्या के दो बटा तीन का एक बटा चार हंड्रेड है, यानी एक कोई संख्या है उसका दो बटा तीन का यानी कि मल्टीपल दो बटे तीन भाग का एक बटा चार भाग आपका क्या यहाँ पर बोला जा रहा है कि सौ है। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करना है, सिंपल है दोस्तों, आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। मान लीजिए हमारी कोई संख्या एक्स रही होगी और इसका यहाँ पर दोस्तों बोला है कि दो बटा तीन, दो बटा तीन सिंपली इस प्रकार मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे का एक बटा चार और बराबर बोल दिया है हंड्रेड है। और यहाँ पर देखिए सिंपली इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा पचास और चार में तीन का गुणा कर देंगे तो हो जाएगा बारह और बारह हो जाएगा और बारह का पचास में मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह पंच साठ और एक जीरो इसके साथ ऑलरेडी है, तो यहाँ पर सिक्स हंड्रेड हमारा दोस्तों राइट आंसर देखने को मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर देखने को मिलेगा। आप अपने थोड़ा मन में इसको किया करिए, यानी कि मुजबानी करने का प्रयास करिए, जिससे कि आपको यहाँ पर पूरा रिवाइज होता चला जाएगा। तो इसका जो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी होगा। और उम्मीद करता हूँ आपको तरीका पसंद आया होगा। सिंपल इसमें आपको कुछ नहीं करना है, केवल आपको x एक वैल्यू हमारी जो होती है यानी जिसको हम एज्यूम करके चलते हैं उसको कर लेना और दो बटे तीन एक बटे चार कर देना मल्टीप्लाई में, आपका आंसर देखने को मिल जाएगा। अब चलिए अगला नंबर हमारे यहाँ पर क्वेश्चन है और इसको पढ़िए और पढ़ने का प्रयास करिए। दो संख्याओं का योग थ्री रेशियो वन तथा योगफल बहत्तर है, यानी कि आपके पास कोई संख्या है, देखिए रेशियो में है, रेशियो कभी रियल वैल्यू होती नहीं है, तो इसको हम थ्री एक्स और एक्स एज्यूम करके चलेंगे, लेकिन यहाँ पर सीधे आपको रेशियो से ही करना है। जैसे थ्री और वन है, योगफल बोल दिया है कि आपका बहत्तर है, तो तीन और एक चार, यानी कि दोनों को ऐड कर लेंगे और तो हमें संख्याएं का अंतर बताना है, तो दोनों को ऐड कर लेंगे चार, यानी थ्री रेशियो वन जो है आपका यहाँ पर दिया गया है, ये आपके संख्याओं का रेशियो है, तो हम इसको सिंपली ऐड करेंगे क्योंकि तीन एक चार हो जाएगा और हमारे पास चार की वैल्यू बहत्तर दी गई है। एक्चुअल जो उनका योगफल है दोस्तों वो बहत्तर, वो हमारा चार नहीं है। तो यहाँ पर एक रेशियो की वैल्यू यहाँ पर देखिए एक, यानी कि ये यूनिट हम इसको मान के चले, एक यूनिट की वैल्यू आपकी चार का बहत्तर में भाग करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगी अठारह, और हमें यहाँ पर रेशियो बताना है तो चार यानी कि सॉरी आपको यहाँ पर अंतर बताना है, यानी दोनों संख्याओं का अंतर यहाँ पर आपको बताना है। तो थ्री से वन हम यहाँ पर घटाएंगे, जब यानी माइनस करेंगे तो आपको यहाँ पर दो देखने को मिलेगा, यानी कि आपको दो यूनिट की वैल्यू यहाँ पर बतानी है। तो दो की वैल्यू बतानी है तो दो का यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो अठारह में भी हम यहाँ पर दो का गुणा कर देंगे तो यहाँ पर छत्तीस आपको देखने को मिलेगा, यानी छत्तीस आपका राइट आंसर देखने को मिलेगा। छत्तीस यहाँ पर आपका सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर भी इसका छत्तीस ऑप्शन नंबर बी देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन दोस्तों पढ़िए, तब तक मैं इसको यहाँ पर इरेज कर लेता हूँ। तो अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौदह नंबर, दो संख्याओं का योगफल बीस तथा गुणनफल इक्यानवे है और उनके व्युत्क्रम का योगफल यहाँ पर आपको बताना है। यानी दो संख्याओं का योगफल और गुणनफल क्या दोस्तों इक्यानवे है, यानी कि हमारी कोई दो संख्याएं हैं दोस्तों। देखिए गुणनफल से ही यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि ये जो और यानी कि तेरह और सात के रेशियो में तेरह और सात हमारी संख्या हो जाएंगी, क्योंकि गुणनफल तेरह सात इक्यानवे वो आपका यानी कि तेरह और सात ही हो सकता है। तो इसको हम सिंपली कैसे करेंगे, दो संख्याओं का योगफल हमारी कोई संख्या x है और दूसरी संख्या हमारी बीस है और इसको हमने क्या मान, सॉरी दूसरी संख्या हमने y माना और इसका x प्लस वाई कर दिया आपका बीस, और एक्स वाई जो है दोस्तों वो यहाँ पर हमारे पास कितना दिया हुआ है, इक्यानवे दिया हुआ। हमें व्युत्क्रम का योगफल बताना है, यानी कि वन अपान एक्स प्लस का वन अपान वाई यहाँ पर हमें दोस्तों फाइंड करना है, वन अपान एक्स और वन अपान प्लस का वन अपान वाई हमें यहाँ पर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सिंपली करेंगे क्या, x में एक्स वाई का भाग दे देंगे प्लस वाई में फिर हम एक्स वाई का भाग दे देंगे और ये हो जाएगा हमारा बीस बटा में इक्यानवे। यानी सिंपली हम करेंगे क्या दोस्तों, इसको हम x प्लस वाई बटे एक्स वाई करेंगे, ठीक है, बीस बटा इक्यानवे मैंने इस प्रकार लिख दिया। तो यहाँ पर कोई यहाँ पर दिक्कत नहीं होगी। तो x से x कटेगा तो वन अपान वाई यहाँ पर आएगा हमारा, और आपका y से y कटेगा तो वन अपान एक्स आएगा और बराबर बीस बटा इक्यानवे, यानी हमारी जो व्युत्क्रम का योगफल होगा बीस बटा इक्यानवे होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो एक्स वाई थी एक्स प्लस वाई और उनका व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब होता है किसी संख्या को सीधे यानी कि पलट देना। तो हमारे one upon x one upon y हमें निकालना है, योगफल है, तो हमारे यहाँ पर वन अपान एक्स और वन अपान वाई बीस बटे इक्यानवे हो जाएगा। नहीं ऑप्शन नंबर बी, इसका भी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चन पसंद आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे यहाँ पर कह रहा है दोस्तों, यदि एक संख्या का साठ प्रतिशत दूसरी संख्या के दो तिहाई के बराबर हो तो संख्याएं का अनुपात यहाँ पर आपको ज्ञात करना है। बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों। इसी प्रकार के क्वेश्चन छोटे छोटे ग्रुप डी या एनटीपीसी में पूछे जाते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि यदि एक संख्या का साठ प्रतिशत दूसरी संख्या के दो तिहाई के बराबर है, यानी कि एक संख्या का साठ प्रतिशत एक्स मान लिया हमारी कोई पहली संख्या है, इसका साठ प्रतिशत यहाँ पर देखिए परसेंटेज है तो यहाँ पर इसमें सिंपली हंड्रेड का भाग देना पड़ेगा हमें। ये बराबर है दूसरी संख्या कोई y है, y के यहाँ पर दो तिहाई, यानी कि दो तिहाई, इसका दो तिहाई यहाँ पर आपको बताना है। दो तिहाई का मतलब ये दो बटा तीन।
y के दो बटा तीन के, यानी कि y के दो बटा तीन गुने के, यानी दो बटा तीन गुने के बराबर हो जाएगा। अब क्या है, जीरो जीरो हमारे यहाँ पर कैंसिल होगा और x, और देखिए दो तेई दो पंचे दस, ठीक है, और यहाँ पर थ्री बटे फाइव आ जाएगा और y multiply two by three यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब देखिए x हमें रेशियो बताना है, x और y आ जाएगा, y को हम नीचे लाएंगे और यहाँ पर ये टू ऑलरेडी है तो पाँच ऊपर जाएगा तो मल्टीप्लाई बना हो जाएगा, तो ये बना देगा इसको दस, और ये तीन नीचे आएगा यहाँ पर तो इसको बना देगा नौ, यानी कि दस रेशियो नाइन का आपको यहाँ पर आंसर देखने को मिलेगा। टेन रेशियो नाइन यहाँ पर आपको आंसर देखने को मिलेगा, टेन रेशियो नाइन यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए होगा, लेकिन उसमें क्या दिया गया दोस्तों, ऑप्शन नंबर वन में टेन रेशियो वन है तो उसको आप नाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए ही सही आंसर होगा। तो यहाँ पर दोस्तों टाइपिंग मिस्टेक हो गई होगी, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर देखने को मिलेगा। चलिए हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये भी क्वेश्चन दोस्तों हमारा कंप्लीट हुआ। चलिए अगला क्वेश्चन, इसको हम तब तक इरेज कर लेते हैं। यहाँ पर बोला जा रहा है कि दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग ग्यारह है, यानी जो दो अंकों की एक संख्या है उनके अंकों का योग ग्यारह है, यानी कि दो अंकों की संख्या हमारी क्या होती है दोस्तों, मान लिया हमारा जो इकाई का अंक है y है और दहाई का अंक x हो गया, तो हमारी जो संख्या होगी दस एक्स प्लस का y हो जाएगी, ठीक। और हमारे इनके अंकों का योगफल है x प्लस का y हमारे पास ग्यारह दिया गया है ऑलरेडी, और इनके यदि आपस में अंक के स्थान बदल दिए जाते हैं तो संख्या तिरसठ कम हो जाती है, यानी कि इनके जो अंक हैं आपस में हमने क्या बदल, यानी कि जो इनके अंकों के स्थान आपस में बदल देते हैं तो दस वाई प्लस का एक्स ये हो जाएगी, तो संख्या जो है तिरसठ कम हो जाती है। तिरसठ किससे कम हो जाती है दोस्तों, इसी तिरसठ संख्या कम हो जाती है। यहाँ पर जो पहले वाली संख्या है दूसरी वाली संख्या से तिरसठ कम हो जाती है। क्वेश्चन में ये कहा गया है, इसको आप ये नहीं समझिएगा कि जो हमारी पहली वाली संख्या है दूसरी वाली संख्या से तिरसठ कम हो जाती है, यानी कि बोला गया है कि पहली वाली संख्या जो है दूसरी वाली से तिरसठ कम हो जाती है, ना कि ये बोला गया है कि दूसरी वाली संख्या पहली वाली के तिरसठ कम हो जाती है। तो आप क्वेश्चन के लैंग्वेज को समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम एक्स एक्स को एक तरफ और वाई वाई को एक तरफ करेंगे, तिरसठ हमारा उधर चला जाएगा तो टेन इधर आ जाएगा, तो ये हमारा दोस्तों यहाँ पर होगा वाई यानी कि नाइन वाई बचेगा, देखिए यहाँ से घटाएंगे और एक्स से इधर माइनस का नाइन एक्स। थोड़ा मैं यहाँ पर दोस्तों कैलकुलेशन को कम करने के लिए थोड़ा मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए y माइनस एक्स हो जाएगा और नौ से ये हम डिवाइड करेंगे सेवन बारह, यानी कि यहाँ पर हमारा सेवन आ जाएगा, ठीक है। y माइनस एक्स और x प्लस वाई की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, ग्यारह है। तो x प्लस का y यहाँ पर लिखेंगे और इसको इन इक्वेशन को सॉल्व करेंगे। देखिए x से x हमारा कट जाएगा तो और y y जुड़ जाएगा, क्योंकि देखिए दोनों एक प्लस एक माइनस में है तो हम इसको कैंसिल कर देंगे और टू वाई और ग्यारह में सात ऐड करेंगे अठारह, तो y की वैल्यू यहाँ पर नौ आ जाएगी और हमें x की वैल्यू चाहिए, यानी कि आपको यहाँ पर संख्या ज्ञात करनी है और x की वैल्यू अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, x में जो है दोस्तों ग्यारह में हम नौ घटा देंगे तो ये दो बच जाएगा, ठीक है। ग्यारह में दो घटा देंगे क्योंकि नौ है नौ उधर जाएगा, ग्यारह माइनस दो नौ करेंगे दो हो जाएगा। और यहाँ पर टेन मल्टीप्लाई एक्स की वैल्यू रखेंगे प्लस वाई की वैल्यू रखेंगे, यानी कि नौ, दस दूनी बीस प्लस का नाइन बराबर की उनतीस आपका आंसर देखने को मिलेगा। ये क्वेश्चन आपका हो गया, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। और सी एक ऐसा है, अगर इसके अंकों के स्थान बदल देते हैं तो तिरसठ का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर होगा। इसे ऑप्शन से नॉर्मल किया जाता और अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो आप इसको दो सेकंड में लगा सकते हैं आराम से। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं गुणनफल चौबीस तथा उनके वर्गों का योग बहत्तर है। बोला जा रहा है कि दो संख्याओं का जो गुणनफल है, एक सेकंड, दो संख्याओं का गुणनफल चौबीस, यानी कोई दो संख्या हमारी, उनका जो गुणनफल है मान लीजिए एक्स और वाई है, ये चौबीस है और उनके वर्गों का योग एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर बराबर जो है ये हमारे यहाँ पर बावन दिया गया है। तो यहाँ पर इनको, इनके योगफल आपको बताना है। तो योगफल दोस्तों आप इसको इजीली बता सकते हैं। X प्लस वाई के एक फार्मूला होता है, x प्लस यानी ए प्लस बी को होल स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर प्लस का टू एक्स वाई। यहाँ पर आप एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर की वैल्यू रखेंगे बावन और चौबीस एक्स वाई की वैल्यू है, दो मल्टीप्लाई करेंगे अड़तालीस हो जाएगा और आठ दो दस पाँच चार नौ एक दस यानी हंड्रेड इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सॉरी एक सेकेंड, एक्स प्लस का वाई यहाँ पर स्क्वायर है ना, तो जब इधर इसको वर्गमूल लेंगे तो यहाँ पर ये दस देखने को मिलेगा। नहीं ऑप्शन नंबर बी, इसका भी ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। Option number B, option number B देखने को मिलेगा राइट आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तब तक आप इसको सॉल्व करिए और मैं तब तक इसको इरेज कर लेता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है अठारह नंबर दोस्तों कि यदि दो अंकों की, दो अंकों का योग नौ है और दहाई की इकाई के अंतर जो है वो है आपका वन है, तो दो अंकों की संख्या ज्ञात करिए। यहाँ पर आप इसको ऑप्शन सही करिए दोस्तों, ठीक है। दो अंकों की एक संख्या है जिसका जो है अंकों का योग है यानी कि अंकों का योग नौ है, ठीक है। इसको मैं ऑप्शन से आपको करना बताता हूँ, बाकी आप पिछले तरीके कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, पीछे क्वेश्चन बताया था ना आपको, ये वाले क्वेश्चन के तरीके दोस्तों सेम लगेगा संख्या मानकर, ठीक है। लेकिन इसको मैं आपको ऑप्शन से करना बताता हूँ कैसे करेंगे। देखिए दो अंकों के योग, पहली बात तो कह रहा है जो इकाई और दहाई का अंक है, यानी हमारी कोई संख्या दस एक्स प्लस का वाई बनेगी तो एक्स और वाई का योग यहाँ पर नौ होगा। तो सबसे पहले आप ऑप्शन निकालिए जिसका योगफल नौ होगा, ठीक है। तो योगफल हमारा नौ सभी में हो रहा है। उसके बाद कह रहा है अंतर इकाई के अंक से दहाई के अंक से, जैसे कि मान लीजिए मेरी कोई एक संख्या, जैसे कि मैं मान लेता हूँ कि संख्या मेरी तिहत्तर, तो इसका अंतर यानी कि इकाई के अंक से दहाई के अंक का अंतर, तो यानी कि थ्री माइनस सेवन करेंगे, ठीक है, इकाई का दहाई से घटाएंगे। तो देखिए अंतर तो हमें ए, ए में मिलेगा, ठीक है, ए हमें ए में हमें अंतर एक मिलेगा और बी में मिलेगा नहीं, तो ऑप्शन नंबर बी हम यहाँ से तुरंत ख़त्म कर देंगे। और ऑप्शन नंबर सी में हमें मिलेगा तो ऑप्शन नंबर सी हम रखेंगे और डी हम एकदम ख़त्म कर देंगे, क्योंकि वहाँ पर हमें अंतर जो है पाँच देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो अभी हमें ए और सी में कंफर्म करना है कि कैसे ये आंसर आएगा, और हमें बोला है कि इकाई का अंक का दहाई से, ठीक है, इकाई का दहाई से, तो ए में हमारे पास क्या है पैंतालीस है, तो इकाई से दहाई वाले घटाएंगे तो five minus four one are, यानी ये हमारा ऑप्शन सही हो जाएगा। और ऑप्शन नंबर सी में दोस्तों है चौवन, तो इकाई से और इकाई के अंक से दहाई के स्थान को घटाएंगे तो फोर माइनस का फाइव होगा, तो यहाँ पर माइनस वन आ रहा, तो ये हमारा आंसर, आंसर नहीं होगा। आंसर यानी कि जो ऑप्शन हमारा ए यहाँ पर राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर आपका राइट आंसर देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा। सॉरी दोस्तों, जो क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है दहाई के अंक से इकाई के अंक का, ठीक है, दहाई के अंक से इकाई के अंक का, तो यहाँ से ये वाला होगा, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है। अब मैंने सोचा कि इकाई के अंक से दहाई के अंक कह रहा है, वो दहाई के अंक से इकाई के अंक के लिए बोल रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम दहाई से निकाल लेंगे, यानी कि चौवन है तो इससे कह रहा है, ठीक है, इससे, और ये ए वाला हमारा पैंतालीस था तो इससे ये नहीं होगा, ठीक है, हमने इसको निकाल लिया था, तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बाकी इसका बेसिक से लगाना है तो ten ten x plus y संख्या मानेंगे, एक्स प्लस वाई नौ करेंगे, एक्स माइनस यानी कि वाई माइनस एक्स कर देंगे आप वन, तो इस तरीके से आप इसको भी लगा लेंगे। अब यहाँ पर अगला उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, पांच अंकों की सबसे छोटी ऐसी चार संख्याएं, पांच अंकों की सबसे छोटी संख्या तथा चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या के बीच अंतर ज्ञात कीजिए। एक सेकंड, इसके क्वेश्चन हम देख लेते हैं।
क्वेश्चन में टाइपिंग मिस्टेक है। हाँ दोस्तों, इसका क्वेश्चन जो है कह रहा है कि पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या, पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या और चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या के बीच अंतर बताना है। तो पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या यहाँ पर क्या हो सकती है? मेरे ख्याल से दस हज़ार होगी दोस्तों। पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या यहाँ पर कितनी हो जाएगी? दस हज़ार देखने को मिलेगी। और और अगर पाँच अंकों की मैं सबसे बड़ी की बात करूँगा तो वो हमारी क्या हो जाएगी? निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे। इससे हमसे कोई मतलब नहीं है, ये तो कोई मैं जानकारी के लिए बता रहा हूँ। और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या वो हमारी दोस्तों यहाँ पर क्या होती है? एक सेकंड, पाँच अंकों की सबसे बड़ी संख्या, पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या, ठीक है, हाँ पाँच अंकों की सबसे छोटी हो गई। और चार अंकों की सबसे बड़ी, चार अंकों की सबसे बड़ी हमारी क्या होगी? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। और ये सबसे छोटी कितनी होगी? एक हज़ार होगी यहाँ पर, ठीक है, एक हज़ार। तो इसको सिंपली हम घटा देंगे तो दोस्तों यहाँ पर एक आंसर आएगा, इसमें कोई सोचने वाली बात ही नहीं है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही होगा। इसका भी क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। एकदम आसान सवाल था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो दोस्तों ये बीस बीस आप होमवर्क में आपको दे रहा हूँ, बीस आप लगाने का प्रयास करिएगा। और इस वीडियो को आज हम यहीं पर रखते हैं और उम्मीद करता हूँ आज का सेशन आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर दोस्तों सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के पास इसको थोड़ा शेयर करिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। अगर आपके मतलब कि समझ में नहीं आ रहा तो आप इन क्वेश्चनों के एक बार लगाने का प्रयास करेंगे और वीडियो दोबारा करके देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। क्योंकि दोस्तों ये प्रैक्टिस सेशन है तो इसमें कॉन्सेप्ट पूरा बताना यहाँ पर संभव नहीं हो पाता, केवल इसमें आपको यानी कि लगाने का तरीका मैं केवल आपको बता सकता हूँ, ठीक है। तो ये जो आपका बीस नंबर क्वेश्चन है इसको आप होमवर्क यानी घर में लगाने का प्रयास करिएगा। और बाकी और अभी क्वेश्चन बचे हुए हैं तो उनको हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।